नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, छः दिन तक सिर्फ ये काम करें सोने से पहले और देखें आपको 80 से ज़्यादा बीमारियों में कैसे लाभ हो सकता है। दुनिया में लगभग हर संस्कृति में लहसुन के औषधीय गुणों का उपयोग करते हैं। लहसुन विटामिन ए, बी कॉम्प्लेक्स और सी का एक उत्कृष्ट स्रोत है। यह मैग्नीज, फास्फोरस, कैल्शियम, तांबे, पोटेशियम, आयरन और तांबे जैसे खनिजों का भी स्रोत है। इसमें amino acid, glycosides, germanium, selenium और लेटूरियम जैसे दुर्लभ खनिज हैं। लहसुन में 12 प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। हालाँकि कच्चे लहसुन के अन्य लाभ भी हैं। ऐसे तो आप लहसुन को कुछ व्यंजनों के साथ खा सकते हैं, लेकिन अगर आप रात को सोते समय एक लहसुन को शहद के साथ खाते हैं तो यह आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगा। आप चाहें तो रात को सोते वक्त एक से दो लहसुन की कली को कच्चा शहद के साथ या फिर भुना हुआ बिना तेल का, जैसे चने भुने जाते हैं, ऐसे चार से पाँच कली बिना शहद के खा सकते हैं, जिसके सकारात्मक फायदे आपको पाँच से छः दिनों में महसूस होने लगेंगे। आइए जानते हैं इसके फायदों के बारे में। लहसुन के स्वास्थ्य लाभ। कैंसर की रोकथाम करता है ये। जी हाँ, यह कैंसर से बचाता है। यह विशेष रूप से पेट के कैंसर के खतरे को कम करने का कार्य करता है। उच्च रक्तचाप में, जी हाँ, धमनियों में जमे रक्त की सफाई करके यह रक्तचाप को सामान्य करने का कार्य करता है। पेट में गैस की समस्या है अगर, तो लहसुन की छोटी मात्रा लेने से गैस की समस्या से राहत मिल जाती है। कोलेस्ट्रॉल और हृदय के लिए यह बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, साथ ही हृदय के लिए फ़ायदेमंद होता है। विषैले पदार्थों को बाहर निकालने में, शरीर में मौजूद विषैले पदार्थों को मल या मूत्र मार्ग से ये बाहर कर देता है। ठंड से बचाता है। यदि आपको ठंड लग गई है तो इसे रोकने के लिए आप सोने से पहले दो लहसुन का सेवन करें। यह ठंड के लिए एक दवा के रूप में कार्य करता है। कोलेस्ट्रॉल, लहसुन का रस रक्त में कोलेस्ट्रॉल के ऑक्सीकरण को कम करता है और साथ ही हृदय रोगों के जोखिम को भी कम करता है। फंगल संक्रमण, यह पैर या कान के संक्रमण जैसे फंगल संक्रमणों के इलाज में प्रभावी होता है। कच्चे लहसुन का रस आंतरिक रूप से लिया जाता है। खुजली को शांत करने के लिए प्रभावित क्षेत्र पर लहसुन का रस लगाना चाहिए, लाभ होता है। ब्लड प्रेशर, भुने हुए लहसुन खाने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है। श्वसन तंत्र से जुड़ी समस्याओं के लिए लहसुन आपकी श्वसन तंत्र के लिए काफ़ी फायदेमंद है। इसका सेवन करने से अस्थमा, निमोनिया, जुकाम, ब्रोंकाइटिस, पुरानी सर्दी, फेफड़ों में जमाव और कफ इत्यादि से निजात और बचाव होता है। डाइजेस्टिव सिस्टम को ये मजबूत बनाता है। अगर आपको भूख कम लगती हो तो लहसुन का सेवन करना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। यह आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करता है, जिससे आपकी भूख बढ़ जाती है। एसिडिटी को ये कंट्रोल करता है। कभी कभी आपके पेट में एसिडिटी बनने लगता है, लेकिन इसका सेवन करने से यह पेट में एसिड बनने से रोकता है, जिससे कि आपको तनाव से भी निजात मिल जाता है। हड्डियाँ मजबूत करता है ये। जी हाँ, शरीर में खास प्रकार की एनर्जी आती है, जिससे आपके अंदर का आलस्य खत्म हो जाता है। कैंसर, जी हाँ, भुने हुए लहसुन खाने से शरीर के अंदर उत्पन्न होने वाले कैंसर की कोशिकाएँ खत्म हो जाती हैं। मोटापा, रोजाना भुने हुए लहसुन का सेवन करने से हमारे शरीर का मेटाबॉलिज्म बढ़ जाता है, जिससे बहुत ही जल्दी आपका फैट बर्न हो जाता है। संक्रमण को ख़त्म करता है ये। भुने हुए लहसुन खाने के छः घंटे के बाद हमारे रक्त में मौजूद संक्रमण को ख़त्म करने का कार्य करता है ये। जी हाँ, तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि ये आप सभी के लिए कितना लाभकारी औषधि के रूप में कार्य करता है। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे हम एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।